आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है an electron gun is placed inside a long solenoid of radius r on its axis. The solenoid has n number of turns per unit length and carries a current I. The electron gun shoots an electron along the radius of the solenoid with speed v. If the electron does not hit the surface of the solenoid, maximum possible value of v. Maximum possible value पूछी गई है v की कि कितनी स्पीड से मैं एक इलेक्ट्रॉन को फेंक सकता हूँ along the radius of a solenoid कि वो किसको ना टकराए, solenoid की सरफेस को ना टकराए। ठीक है, तो देखो भाई यहाँ पे जो डायग्राम दिया हुआ है वो अपने को समझ में आता है। अब एक बार इसका फिर से थोड़ा बड़ा डायग्राम बनाने की कोशिश करते हैं ताकि चीज़ों को इमेजिन किया जा सके, क्योंकि अपने को जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो कुछ इस तरह से है कि भाई मान लो ये solenoid है, ठीक है, इसी का बिल्कुल सेम डायग्राम मैं बना रहा हूँ यहाँ पे, और ये इसका मानो कि क्रॉस सेक्शन हो गया। ठीक है, अब solenoid की एक्सिस क्या होगी भाई, solenoid की एक्सिस इस तरह से होगी, ठीक है, इस तरह से होगी, बिल्कुल सही बात है भाई। अब इसमें जो करंट बह रही है वो कुछ इस डायरेक्शन में, तो करंट इस डायरेक्शन में ऐसे बह रही है क्योंकि साइन भी लगा के दिखाया हुआ है, देखो इस डायरेक्शन में बह रही है ना, तो इस पे मैग्नेटिक फील्ड जो होगा एक्सिस पे वो तो भाई इस डायरेक्शन में होगा। क्लियर है भाई, इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है जी, ठीक है। ऐसे अपनी फिंगर्स को कर्ल करने की कोशिश करो इस डायरेक्शन में, तो आपके थंब की डायरेक्शन जो होगी वो बताएगी आपके मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को, तो इसे राइट हैंड थंब रूल से भी बोलते हैं। अब बात करते हैं कि अगर मैं इलेक्ट्रॉन को, मतलब कि मैग्ने, ये जो, अ, अपनी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है वो इस साइड में होगी, ठीक है। अब अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन को अलोंग द radius शूट करूं तो भाई मानो कि ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब इसको मैं अलोंग द radius, radius कहाँ होगी भाई, radius तो इधर की सड़क तरफ ही होगी, तो अलोंग द radius शूट करूं, इधर की तरफ शूट करूं, तो अब एक कॉन्सेप्ट समझ में आता है हमें कि जब भी मैग्नेटिक फील्ड में किसी भी पार्टिकल की, चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी परपेंडिकुलर हो जाती है मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी के, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड जिस डायरेक्शन में है उस डायरेक्शन के परपेंडिकुलर हो जाए पार्टिकल की स्पीड, तो वो एक सर्कुलर पाथ में घूमने लगता है। ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स आपने देखे होंगे, सर्कुलर पाथ में घूमने लगता है, ठीक है। तो भाई सर्कुलर पाथ में घूमेगा, ये है अपना इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रॉन पे जो फोर्स लगता है वो होता है क्यू वी क्रॉस बी, और इसका इंटरप्रिटेशन मैं आपको दिखाता हूँ इसी डायग्राम में, थोड़ा सा इमेजिन करने वाला पार्ट है क्योंकि इलेक्ट्रॉन है दिखाई नहीं देगा, और उसके अलावा टू डी में हम सर्कल बनाएँगे और वो भी सिलेंडर के अंदर, ठीक है। तो भाई वी क्रॉस बी की डायरेक्शन होगी, किसकी डायरेक्शन, फोर्स की डायरेक्शन, ठीक है। तो वी क्रॉस बी कहाँ होगा, ये तो लगता है पॉजिटिव चार्ज क्यू पे। अगर मैं फोर्स देख रहा हूँ इलेक्ट्रॉन पे तो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगेगा F is equals to Minus E V cross B, यानी कि वी क्रॉस बी की अपोजिट डायरेक्शन में जस्ट, जैसे पॉजिटिव चार्ज पे वी क्रॉस बी की डायरेक्शन में फोर्स लगता है ना, ऐसे इलेक्ट्रॉन पे जस्ट वी क्रॉस बी के अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा। तो देखो भाई वी इस डायरेक्शन में है, ठीक है, और सॉरी वी इस डायरेक्शन में है और बी इस डायरेक्शन में है। तो अगर वी इस डायरेक्शन में, क्योंकि इस डायरेक्शन में प्रोजेक्ट किया गया इलेक्ट्रॉन को, तो वी इस डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में। तो देखो वी क्रॉस बी करके देखो, अगर आप वी क्रॉस बी करते हो, ठीक है, वी क्रॉस बी अगर आप करते हो तो कहाँ आता है इलेक्ट्रॉन के ऊपर फोर्स, इस डायरेक्शन में आता है। तो ये तो है पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स, तो ऑपोजिट चार्ज पे कहाँ लगेगा, नेगेटिव चार्ज पे अंदर की तरफ। यानी कि आप ऐसे मान के चलो, अभी तो मैंने इसको इधर की तरफ शूट किया, मान लो मैं इसको पार्टिकल को इधर की तरफ शूट करता, ठीक है, इधर की तरफ, तो वी इस डायरेक्शन में, बी इस डायरेक्शन में, तो वी क्रॉस बी करके देखो भाई, वी क्रॉस बी करते हो तो इधर की तरफ आता है वी क्रॉस बी आपका, यानी कि पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स इधर लगता, लेकिन इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज है तो उस पर फोर्स लगेगा इधर की तरफ, ठीक है। यानी कि बस परपेंडिकुलर होने चाहिए दोनों। कॉन्सेप्ट ये कहता है रेडियस तो देखो भाई सेंटर से इधर की डायरेक्शन में भी हो सकती है, इधर की डायरेक्शन में भी हो सकती है, मेरी मर्जी मैं किधर फेंकूं इसको, ठीक है। जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हमेशा परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि magnetic field along the radius, along the axis है, और रेडियस हमेशा एक्सिस के क्या रहेगी, परपेंडिकुलर रहेगी, जैसा कि आपको मैंने यहाँ पे प्लेन में बना के भी दिखा दिया है, ठीक है। तो अगर मैं ऐसे मान रहा हूँ कि, ऐसे मान के चलो कि भाई मैं जो पार्टिकल है उसको कुछ इस तरह से थ्रो करता हूँ, किस तरह से, जैसे कि मैंने यहाँ पे दिखाया कि एक्स एक्सिस के अलोंग उसको थ्रो किया जाता है, इधर थ्रो कर देता हूँ, अभी मैंने जैसे बताया ना, तो इधर की तरफ थ्रो करता हूँ, तो वी क्रॉस बी अगर मैं करूंगा, वी क्रॉस बी, तो फोर्स लगेगा पॉजिटिव पार्टिकल पे इधर की तरफ, ठीक है, वाई माइनस वाई डायरेक्शन में। लेकिन क्योंकि इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लग जाएगा इधर की डायरेक्शन में, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगेगा इधर। तो जैसे ही मैं इसको इधर फेंकता हूँ, इधर की तरफ फेंकने की कोशिश करता हूँ, पार्टिकल क्या करेगा भाई, पार्टिकल ऐसे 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 घूम के और एक सर्कल पूरा करने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये इसको हिट नहीं करता है, ठीक है, इसको हिट नहीं करता, मतलब कि क्या होगा कि अगर मैं इधर फेंक रहा हूँ पार्टिकल को तो पार्टिकल पे फोर्स लग रहा है इधर की तरफ, तो मतलब कि क्या है कि ये इधर की तरफ एक्सेलरेट होना चालू हो जाएगा, मतलब कि ऐसे अगर इसको फेंका है तो इस तरह से इस तरह से इस तरह से जाके ये अपना सर्कल पूरा कर लेगा, ठीक है, पूरा कर लेगा। अब क्योंकि ये पार्टिकल जो है ये इसको टच नहीं करता है, अगर इसको टच नहीं करेगा मतलब कि जस्ट टच कर जाए, जस्ट टच कर जाए यानी कि केस कुछ ऐसा बन जाए कि भाई ऐसे फेंका अपन ने और ऐसे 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 जस्ट टच करता हुआ आ गया, और ठीक है, और ये यहाँ की बाहर की जो सरफेस है इसको भी जस्ट टच करता हुआ आ गया। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो सर्कुलर पाथ इसने ट्रेवल किया है, यानी कि जो सर्कुलर पाथ ट्रेवल किया है इलेक्ट्रॉन ने, वो यहाँ से एक्सिस से कोशिश करो समझने की, यहाँ से इस तरह का होगा उसका, इस तरह का नीचे जाके और पीछे से घूम के आके ऐसे हो जाएगा। मतलब क्या है, मतलब सीधा सीधा ये है कि जो solenoid की रेडियस है आर solenoid, ठीक है, वो solenoid की रेडियस जो है वो क्या होगी, वो उसका अगर मैं आधा कर लूं तो वो पाथ ट्रेस किया है ना जो पार्टिकल ने, उसकी रेडियस बन जाएगी, ठीक है, आर पार्टिकल।
कैसे पता चला? देखो भाई, समझने की कोशिश करो, ऐसा अपने पास में solenoid है, ये एक्सिस है, ठीक है। मान लो मैग्नेटिक फील्ड और अपने को तो वी को परपेंडिकुलर करना है, इधर मैग्नेटिक फील्ड है इधर की डायरेक्शन में, और इधर मान लो नीचे की तरफ में वी है, तो वी क्रॉस बी करके देखो, वी क्रॉस बी तो किधर की तरफ आया, बाहर की तरफ में आया इधर, ठीक है। तो जो अपना इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगेगा वो अंदर की तरफ होगा, तो वी इधर है तो पार्टिकल इस तरह से जाएगा, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से और इस तरह से पूरी करते हुए आ जाएगा। यानी कि जो solenoid है उसकी रेडियस जो है वो क्या होगी, वो आधी होगी किसके, पार्टिकल ने जो पाथ ट्रेस किया उसकी रेडियस के। तो अगर ऐसा है तो कोई भी पार्टिकल अगर सर्कुलर मोशन कर रहा है तो वो कितना रेडियस बनाता है, Q M V upon Q B. R is equals to क्या होता है, M V upon Q V. और ये डेरिवेशन कहाँ से आया भाई, डेरिवेशन आया अपना क्योंकि सर्कुलर मोशन कर रहा है पाथ, किसी भी पार्टिकल किसी भी पाथ में, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में, तो वहां से हम लिखते थे M V square upon R बराबर एफ, एफ की वैल्यू क्या होती थी, क्यू वी क्रॉस बी, तो वी और बी तो परपेंडिकुलर है, तो यहाँ से क्या होता था, आर की वैल्यू आ जाती, वी से भी कैंसिल आउट हो, M V upon Q B, ठीक है। तो क्योंकि थोड़ा लेंदी सा सवाल है और अच्छा सवाल है तो समझने की कोशिश करते हैं कि M V upon Q B हो जाएगा अपने पास में। अब ये हो गया आर solenoid, ठीक है, आर solenoid जो हो गया वो हमने लिख दिया, ठीक है भाई, बिल्कुल सही बात है। R solenoid, radius of solenoid क्या है, वो आर ही दे रखी है तो उसको कैपिटल आर ही रहने देते हैं, तो R solenoid divided by two आ गया, ठीक भाई। अब एक बात समझने की कोशिश करो, चार्ज क्या है, इलेक्ट्रॉन, और solenoid के एक्सिस पे मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, वो होता है म्यू नॉट एन आई। ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला पता होगा, एन क्या है, number of turns per unit length, I क्या है, करंट इन द solenoid, और म्यू नॉट क्या है, म्यू नॉट है अपना परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस। तो देखो आर बाई टू जो है वो हो जाएगा एम वी अपॉन क्यू की वैल्यू क्या है, E mu naught N I, ठीक है। अब भाई वी की वैल्यू निकालनी है मुझे, तो वी की वैल्यू मैक्सिमम क्या हो सकती है, वी की वैल्यू मैक्सिमम इतनी हो सकती है कि वो जो पार्टिकल है वो solenoid की इसको टच ना करे, मतलब इसको जस्ट टच कर सकता है और छू के वापस इसी तरह से सर्कुलर मोशन करता रहे। तो भाई वी की वैल्यू हो जाएगी अपने पास में R E mu naught N I upon two M. तो आर यहाँ से आंसर क्या बन जाएगा अपने पास में, तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहाँ पे हमें ये नहीं लगाना था टू, तो ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा अगर ये होगा mu naught E N I R upon two M, तो ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा first, first is the correct answer. यहाँ पे टू लिख दिया गया था गलती से, तो वी की वैल्यू क्या हो जाएगी, mu naught E N I R upon two M, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आपको।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।